ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे, मीठे बच्चे, बाप की श्रीमत पर चलकर अपना श्रृंगार करो। अपना श्रृंगार करेंगे हमें देखकर और अपने आप श्रृंगार करेंगे। तो पर चिंतन से अपना श्रृंगार मत बिगाड़ो। दूसरे क्या करते हैं? उसे देख देख कर क्या करते हैं? हम अपना भी श्रृंगार बिगाड़ लेते हैं। उसके बारे में सोचते रहते सोचते रहते, नेगेटिव और नेगेटिव बढ़ाता रहता है माया। लो और सोचो, ऐसा होता था। पहले भी हम लोग करते थे ना, जब तो नेगेटिव जब सोचने लगते थे तो अंत ही नहीं होने देता था माया और इतना डिस्टर्ब करती थी। तो बाबा कहता है कि पर चिंतन करने से तुम्हारा श्रृंगार बिगड़ जाता है, इसलिए तुम्हें किसी और के बारे में कुछ सोचना नहीं है, सभी अच्छे हैं। और बाबा तो आया है, सबको अच्छा बनाकर ही ले जाएगा ना, खराब तो रहने नहीं देगा। तो जब वो इतना बड़ा प्रतिज्ञा करके पूरा कर रहा कि सबको अच्छा बनाएँगे तो हम पर चिंतन क्यों करें? माया का चिंतन क्यों करें? ये पर चिंतन माना माया का चिंतन, माया खराब है ना, आत्मा खराब नहीं है। तो टाइम वेस्ट ना करो। क्लियर कर रहा बाबा। प्रश्न है, तुम बच्चे बाप से भी तीखे जादूगर हो, कैसे? उत्तर, यहाँ बैठे बैठे तुम इन लक्ष्मी नारायण जैसा श्रृंगार कर रहे हो। तो बा, बाबा कहता है, तुम तो बाप से भी तीखे जादूगर हो मतलब शूद्र से और लक्ष्मी नारायण बन जाना। तो यहाँ बैठे अपने आप को चेंज कर रहे हो ना, यह भी तो जादूगरी है। बाबा उमंग उत्साह दिलाता है कि देखो कैसे तुम चेंज करो। अपने अंदर विचार आता है ना, नहीं ये गलत काम है, नहीं करना है, ये नहीं करना है। सिर्फ अल्प को याद करने से तुम्हारा श्रृंगार हो जाता है। बाबा को याद करते करते बाबा कैसा है, प्रेम का सागर है, हम क्यों नहीं बन सकते हैं, हमें भी प्रेम का सागर बनना है। तो कोई हाथ पांव चलाने की बात तो है नहीं, विचार <laughs> नहीं करना है कि हमको मारना है, पीटना है, किसी को कुछ बोलना है, नहीं। योग से तुम साफ सुथरे बन रहे हो। योग से योग लगाते हैं, माना बाबा से बातचीत करते हैं, स्वच्छ बनते हैं, शोभनीक बन जाते हैं। तुम्हारी आत्मा और शरीर कंचन बन जाती है। आत्मा भी कंचन बन रही है तो शरीर से भी तो कुछ गलत नहीं कर रहे हैं। तो यह तो कमाल है ना। बाबा बच्चों का भी तारीफ करता ताकि बच्चे उमंग उत्साह में देखिए ये बात तो सही है ना, कितनी सारी परिस्थितियां आती, बाबा आप मेरे साथ हो, हमको गलत नहीं करना है, तो इस तरह से अपने आप को सुधार रहे हैं, इसलिए बाबा उमंग उत्साह दिलाता है। घर में भी अगर कोई बच्चा पढ़ने में तेज हो, उसको माना कि हम पूरा कर रहे हैं बहुत, स्कूल ट्यूशन किताब कॉपी ड्रेस घूमना फिरना सब पूरा कर रहे हैं, लेकिन बच्चे पढ़ते हैं ना, तो बच्चे पढ़कर कुछ बनते हैं तो तारीफ करते हैं ना, नहीं ये बेटा मेरा बहुत अच्छा है, बहुत पढ़ाई करने में तेज है। हम क्या पूरा कर रहे हैं वो किनारा हो गया, पढ़ने वाले पर डिपेंड करता है ना।
ओम शांति।
ओम शांति।
रूहानी जादूगर बैठे, रूहानी बच्चों को जो बाप से भी तीखे जादूगर है उन्हों को समझाते हैं। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? यहाँ क्या कर रहे हो? पढ़ाई कर रहे। यहाँ बैठे बैठे कोई चुरपुर नहीं, कोई मतलब हल्ला गुल्ला नहीं, इधर देखना उधर देखना, ये सब तो कुछ भी नहीं है, हलचल नहीं है। बाप अथवा साजन सजनियों को युक्ति बता रहे हैं। कौन सी युक्ति? बाबा का बनने का युक्ति, पवित्र रहने का युक्ति बताते हैं। साजन कहते यहाँ बैठे तुम क्या करते हो? साजन कह रहे हैं कि किसको याद करते हो?
बाबा साजन को
अपने साजन को याद करते हैं ना। अपने को तुम ऐसे लक्ष्मी नारायण मिसल श्रृंगार कर रहे हो। बाबा को यही श्रृंगार अच्छा लगता है। जैसे बोलते हैं ना कि पत्नी अपने पति के अनुसार रंग का कपड़ा पहनती है, उसके अनुसार सजती है, संवरती है, तो बाबा को कौन सा श्रृंगार अच्छा लगता है?
ज्ञान गुण
लक्ष्मी नारायण जैसा बन जाना, बनना, वैसा श्रृंगार करना ही बाबा को पसंद है। तो तुम ऐसे लक्ष्मी, तो बाबा कहते हैं तुम ऐसे लक्ष्मी नारायण मिसल श्रृंगार कर रहे हो, तो बाबा को ज़्यादा पसंद आता है। इसलिए बार बार लक्ष्य भी देता है ना, नर ऐसी करनी करे नारायण बने, नारी ऐसी करनी करे लक्ष्मी बने। तो ये श्रृंगार हम लोगों को करना है। कोई समझेंगे? कोई समझेंगे हम लोग कौन सा श्रृंगार कर रहे हैं? तुम यहाँ बैठे हो फिर भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ही समझते हो। ऐसा नहीं कि सब एक जैसा कर रहे हैं तैयारी, करना सभी को है और बहुत इजी है करना, लेकिन नंबरवार हो जा रहे हैं। बाप कहते ऐसे सिंगार सिंगारे हुए बनना है तुम्हें, तब बाप के दिल पसंद बनोगे। ऐसे सिंगारे हुए, बाहरी सिंगार करके हम लोग बहुतों को रिझाएं और कोई मान नहीं दिया, अब बाबा को रिझाना है। ऐसा सिंगार करके बाबा को रिझाना बहुत इजी है। तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट ही यह है कि भविष्य अमरपुरी के लिए, अभी के लिए नहीं। अभी तो कलयुग है, मृत्यु लोक है, घड़ी घड़ी कोई ना कोई मरता रहता है, बीमार होता रहता है, इस दुनिया के लिए कुछ नहीं। यहाँ बैठे तुम क्या कर रहे हो? आज तो क्वेश्चन पे बाबा क्वेश्चन कर रहा है ना, तो यहाँ तुम बैठे क्या कर रहे हो? <laughs> बाबा को यार पैराडाइज के लिए, सिंगार के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो, सिंगार के लिए पुरुषार्थ कर रहे हैं ना कि आज मुझे बोलना कैसे है, देखना कैसे, बाबा जो डायरेक्शन उसको अच्छी तरह से सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। इसको क्या कहें, इसको क्या कहें? यहाँ बैठे हुए अपने को चेंज कर रहे हो, यहाँ बैठे हुए अपने को चेंज कर रहे, मतलब संकल्प से तो चेंज कर रहे हैं ना अपने आप को। उठते बैठते चलते बाप ने एक ही मंत्र दिया है, चाबी दी है, मन मना भव। मन को अगर कंट्रोल कर लिए, मन को दिन भर के लिए डायरेक्शन दे दिया, आज मन तुमको ऐसे चलना है, तो यही हो जाएगा दिन भर का सिंगार। हाँ, थोड़ा बहुत तो इधर उधर भागेगा, आदत है ना, लेकिन कंट्रोल में आ जाएगा। तो बस एक सिवाय, एक के सिवाय इसके और कोई भी फालतू बातें सुन सुनाकर टाइम वेस्ट मत करो।
<laughs> बाबा एक बहुत बड़ा बात हमको बोल दिया कि नहीं सुनाना। आज ही कुछ ऐसा हुआ था जो बोले थे सुनाएँगे, लेकिन अब नहीं। तो बाबा कहते हैं, फालतू बात नहीं सुनाना है और टाइम वेस्ट नहीं करना है। तुम अपने को ही श्रृंगार में लगे रहो, अपना श्रृंगार करो, सामने वाला अपने आप शांत हो जाएगा। दूसरा करता है वह नहीं, इससे तुम्हारा क्या जाता है? तुम्हारा क्या जाता है? कुछ तो नहीं जाता है, वो कर नहीं रहा। मतलब बहुत लोग ऐसे भी हैं कि जो दूसरे के ऊपर बोलते हैं, ये ऐसा है, ये ऐसा, हम लोगों को नहीं करना है। तुम अपने पुरुषार्थ में रहो। कितनी समझ की बातें है, कोई नया सुनेगा तो जरूर वंडर खाएगा। तुम्हारे में कोई तो अपना श्रृंगार कर रहे हैं। बाबा कहता है तुम्हारे में कोई तो अपना श्रृंगार कर रहे हैं, कोई तो अपना बिगाड़ रहे हैं। यहाँ भी बहुत सारे बच्चे जो अपना श्रृंगार बिगाड़ते भी हैं और कोई दिन भर अटेंशन देते, मेरा श्रृंगार खराब ना हो, बार बार आईना देखते हैं। कौन सा आईना देखते हैं? ज्ञान का दर्पण देखते हैं। पर चिंतन आदि में टाइम वेस्ट करते रहते हैं। बहुत बच्चे श्रृंगार बिगाड़ते रहते हैं, उसका श्रृंगार ऐसा है, उसका श्रृंगार ऐसा है। हम अपना श्रृंगार तो अच्छा करें, साजन को पसंद किसको करवाना है, अपने आप को कि दूसरे को? अपने को ना। तो बाप बच्चों को समझाते हैं, तुम सिर्फ अपने को देखो कि हम क्या कर रहे हैं। बहुत छोटी युक्ति बताइए, बस एक ही अक्षर मन मना भव, मन को शुद्ध और पवित्र बना लो। तुम यहाँ बैठे हो तो बुद्धि में है कि सारी सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है। अभी फिर से हम विश्व का श्रृंगार कर रहे हैं, विश्व का भी श्रृंगार कर रहे हैं ना, प्रकृति का श्रृंगार करना, आत्माओं का श्रृंगार, ये सभी विश्व का ही श्रृंगार है। तुम कितने पद्मा पदम भाग्यशाली हो, तुम यहाँ बैठे बैठे कितना बड़ा कार्य करते हो। <laughs> किसी को भी बोले ना कि पूरे विश्व का सकाश देते तो लोग हंसता है, इन लोग साधारण के पूरे विश्व का सकाश देती है। <laughs> अच्छा अच्छा रहने दो रहने दो। <laughs> कल बेटा को बोले सकाश ग्रुप में थे तो बोले क्या कर रही थी, तो बोले कि सकाश दे रहे थे पूरे विश्व को। हाँ तुम लोग तो यहाँ बैठे बैठे पूरे विश्व को दे रही है। <laughs> तो कोई हाथ पांव चलाने की तो बात है नहीं जो दुनिया को दिखा दे कि हम लोग क्या कर रहे हैं। सिर्फ विचार की बात है, यहाँ विचार कर रहे हैं ना बाबा, सभी आत्माएं शांत हो रही है, तो इसको थोड़ी कोई सोचेगा कि इन लोग कोई काम कर रही है। उन लोग थोड़ी विचार करने से कैसे हो जाएगा। जबकि भक्ति मार्ग में भी है कि संकल्प से सृष्टि रचा गया। तुम कहोगे तो सिर्फ, तो बाबा कहता है ये तो सिर्फ विचार की बात है। तुम कहोगे हम यहाँ बैठे बैठे ऊंचे से ऊंचा श्रृंगार कर रहे हैं। मन मनाभाव का मंत्र सबसे ऊंचा है। कितना ऊंचा है कि अगर मन को वश में कर लिए, मन को अच्छे विचारों से सजा दिए, तो मन बुद्धि ही सारी कर्मेंद्रियों से काम करवाएगा।
तो इस योग से ही तुम्हारे पाप भस्म हो जाएँगे और तुम साफ बनते बनते फिर कितने शोभनिक बन जाओगे, सबकी नजरों में महान बन जाएँगे, बहुत अच्छे बन जाएँगे। अभी आत्मा पतित है तो शरीर की भी हालत देखो क्या हो गई है। पतित होने से शरीर कैसा है, कितना भी खिला रहे पिला रहे हैं बीमारी आ जा रहा है। कहाँ से आ रहा बीमारी? ये सब कर्म भोग है, कोई जन्म का है। तो अब तुम्हारी आत्मा और काया कंचन दोनों बन जाएगी। यह कमाल है ना, यहाँ पर पुरुषार्थ करते करते शरीर भी कंचन और आत्मा भी कंचन बन रही है। तो ऐसा अपना श्रृंगार करना, अपना श्रृंगार करना है, दैवी गुण भी अपना धारण करना, अपने अंदर धारण करना। अगर हम धारण किए नहीं हैं और दूसरों को बताएँगे, दूसरे धारण करेंगे? नहीं करेंगे। वो हमारा स्वभाव, संस्कार, बोलना चालना में वो देखेंगे कि ये कैसे हैं, परखते हैं वो लोग कभी कभी। अब परखने में ही क्या होता है कि हम अपना स्वभाव दिखा देते हैं कि कड़ा स्वभाव हो, अच्छा स्वभाव, सब कुछ बोलते हैं ना कि सबसे बड़ा दुकान तो हमारा मुख होता है। मुख खुलता है तब पता चलता है कि ये बोलता कैसा है, ये सामान कैसा रखता है। तो बाप सभी को एक ही रास्ता बताते, अलफ और बे। बच्चे अल्लाह को याद करो, आप बादशाही को याद करो। सिर्फ अलफ की बात है, बाप को याद करते रहो तुम्हारा श्रृंगार बदल जाएगा सारा। बाबा को याद करते करते श्रृंगार तो बदलेगा ना, जैसा संग वैसा रंग। तो बाप से भी तुम बड़े जादूगर हो, तुमको युक्ति बताती ऐसा ऐसा करने से तुम्हारा श्रृंगार बन जाएगा। बाबा तो युक्ति बताते, युक्ति तो हम हम लाते हैं ना, अपने ऊपर अमल हम करते हैं। तो अपना श्रृंगार ना करने से तुम गुप्त अपने को नुकसान पहुंचाते हो। अगर अपना श्रृंगार हम नहीं करते हैं तो नुकसान किसको पहुंचेगा? दोनों बात बाबा बता दे रहा है कि एक तरफ तुम करते हो और एक तरफ अगर नहीं करते हैं तो नुकसान हमारा ही होगा, किसी और का नहीं होगा। तो इतना तो समझती हो कि हम भक्ति मार्ग में क्या क्या करते थे, कुछ तो हुआ नहीं, सारा श्रृंगार ही बिगड़ गया ना, क्या बन गए हो आज? एकदम शूद्र, एकदम दुखी, अशांत, इतना दुख कि कोई रास्ता ही नजर नहीं आ रहा है। तो अब एक ही अक्षर से याद करो, बाप की याद से तुम्हारा श्रृंगार होता जाएगा, मन मना भव के अक्षर से, कि मन को बाबा की कार्यों में लगा दो, बाबा की यादों में लगा दो। बच्चों को कितनी अच्छी रीति समझा कर फ्रेश कर देते हैं बाबा, सुना सुना कर डेली ज्ञान को फ्रेश कर देते हैं, एकदम माइंड में कुछ कचरा रहने नहीं देंगे बाबा। इतना अच्छा से ज्ञान उमंग उत्साह भी दिलाते हैं, सब कुछ बताते हैं। तो यहाँ तुम बैठे क्या करते हो? फिर से बाबा पूछ रहा है, यहाँ क्या करते हो? पढ़ाई करते हैं, धारणा करते हैं, याद की यात्रा में बैठे हो। अगर कोई का ख्याल और कोई तरफ होगा तो श्रृंगार थोड़ी होगा, मतलब ध्यान रहेगा किसी और की तरफ सोचने में, तो ज्ञान क्या बोला गया?
नए ध्यान से सुने तो आ जाता है ना। तो तुम सिंगारे हो, फिर औरों को भी रास्ता बताना है। अगर तुम सिंगारे हो तो औरों को रास्ता बताओ। अगर हम ही गंदे मैले रहेंगे, जैसे ब्यूटी पार्लर में भी कभी जाते थे तो वो अपना बाल एकदम लंबा लंबा रखी थी एक बहन, और अब हमको बोलती थी ना कि आप बाल कटवा लीजिए, ऐसे करवाइए, तो हम बोले आप अपना क्यों नहीं, बोले हम इतना छोटा करवाए थे, मेरा बढ़ जाता है, बोले अभी मेरा भी बढ़ा हुआ है। तो बाबा इसीलिए देखिए, जब वो कटी काटी रहती तो दूसरों को भी बोलती कि हाँ देखिए ऐसा है। अब वो खुद सिंगारित रहेगी तो दूसरों को भी मेकअप करेगी। तो इसीलिए बाबा कहता पहले तुम खुद का श्रृंगार करो, तब दूसरों को तुम बताओगे तो वो भी बोलेगा हाँ अच्छा है। बाप आते ही हैं ऐसा सिंगारित बनाने के लिए, वो बाहरी श्रृंगार है, उससे करते करते तो थक चुके हैं, कुछ नहीं हुआ। अभी ज्ञान रत्नों को पहनना है, सिंगारित होना है संस्कारों से। कमाल सी बाबा आपकी है जो सुना सुना कर बदल रहे हो, है ना, ज्ञान सुना सुना कर बदल दे रहा है बाबा। आप हमारा कितना श्रृंगार करते हो, उठते बैठते चलते हमको अपना श्रृंगार करना ये याद रहता है। याद रहता है कि नहीं? चलते फिरते कैसे चलना है, देवी देवता कभी कभी सीढ़ी से उतरते हैं तो जल्दी उतरने लगते हैं, याद आता है देवी देवता तो ऐसे नहीं उतरते हैं, धीरे धीरे उतरना चाहिए। <laughs> कोई तो अपना श्रृंगार कर फिर दूसरों का भी करते हैं, कोई तो अपना भी श्रृंगार नहीं करते और दूसरों का भी श्रृंगार बिगाड़ने में लगे हुए रहते हैं, दूसरे का भी श्रृंगार बिगाड़ते रहते हैं, फालतू बातें सुनाकर उनकी अवस्था को नीचे गिरा देते हैं। खुद भी श्रृंगार से रह जाते हैं, श्रृंगार से रह जाते हैं, दूसरे का भी रहा देते हैं, मतलब दूसरों को भी श्रृंगार करने नहीं देते हैं और खुद भी श्रृंगार नहीं करते हैं। ऐसी भी आत्माएं हैं। तो अच्छी रीति सोच विचार करो कि तुम क्या कर रहे हो। बाबा कहे कैसे कैसे युक्ति बताते हैं। भक्ति मार्ग के शास्त्र पढ़ने से यह युक्तियां नहीं आती हैं। शास्त्र तो है भक्ति मार्ग के, तुमको कहते हैं तुम क्यों शास्त्र को नहीं मानते हो। लोग बोलते हैं हम लोगों को ना कि आप लोग शास्त्र को क्यों नहीं मानते हैं। बोलो हम ही तो सब मानते हैं, आप लोग कहाँ मानते हैं। अब गीता आप पढ़िए, उठाइए, देखिए हम लोग सब कुछ मान रहे हैं कि नहीं। उसमें मन बना भौर लिखा हुआ है, मन को शुद्ध पवित्र बना रहे हैं। उसमें लिखा हुआ जब तक पूजा पाठ नहीं करो, श्रेष्ठ कर्म करो। हम लोग श्रेष्ठ कर्म कर रहे हैं, श्रेष्ठ धारणा कर रहे हैं, कौन सी कमी आपको दिख रही है? उसमें भी लिखा हुआ काम विकार महाशत्रु है, हम लोग उस पर जीत पा रहे हैं। कौन सी बात नहीं मान रहे? केवल पढ़ने और पढ़ाने की बात नहीं है। तो आधा कल्प भक्ति किए हम लोग, आधा कल्प शास्त्र पढ़ते हैं। कौन नहीं मानेगा शास्त्रों को? कौन नहीं मानता है? सब मानेंगे, हम लोग भी मानते हैं। रात और दिन होते हैं तो जरूर दोनों को मानेंगे ना। अब ऐसा थोड़ी है कि दिन को हम मान रहे हैं तो रात को नहीं मानेंगे, रात को भी तो मानेंगे।
तो यह है बेहद का दिन और रात। बाप कहते, मीठे बच्चों, तुम अपना श्रृंगार करो, टाइम वेस्ट मत करो, टाइम बहुत थोड़ा है, तुम्हारी बड़ी विशाल विशाल बुद्धि चाहिए, आपस में बहुत प्रेम होना चाहिए, टाइम वेस्ट नहीं करना है लड़ाई झगड़ा करके। तुम्हारा वे टाइम बहुत वैल्यूबल है, उसको सुनाओ, उससे लड़ाई करो, उससे ये करो, टाइम वेस्ट हो रहा है ना। तो कोई से हीरे जैसा तुम बनते हो, कौड़ी से हीरे जैसा तुम बन जाते हो। मुफ्त में इतना थोड़े ही सुन रहे हो, मुफ्त में नहीं सुन रहे हो, मतलब कौड़ी से हीरा बनने के लिए हम लोग सुन रहे हैं। कोई कथा थोड़ी है क्या ये? कथा सुन रहे हो उसको चले गए। बाप अक्षर एक ही सुनाते हैं। बड़े बड़े आदमियों को जास्ती बात करना थोड़ा ही अच्छा लगता है, ज़्यादा बात थोड़ी करेंगे बड़े लोग, उन लोग सार में ही कुछ बता देंगे, हो जाएगा। और देखिए बहुत आत्माओं का होता ना कि ज्ञान भी लंबा चौड़ा लंबा चौड़ा दे रही है, माइंड से निकल जा रहा है एकदम, क्या बोल रही है समझ में नहीं आ रहा। फिर बाद में बोली हम भी यही बोल रहे थे, बोल वही रही थी, लेकिन शब्दों का चयन नहीं होता है कि कि, कैसे कितने कम शब्दों में हम किसी को ज्ञान दें, और ये चयन ही सामने वाले को शांति देता है। और हम दोनों में अटका दें ताकि मतलब अच्छा भी हो तो भी मेरा नाम, आप बुरा हो तो हम मना किए थे ना, मतलब दोनों में बाबा इस ढंग से नहीं, आप सामने वाला कंफ्यूज हो गया तो आप ज्ञान थोड़ी दिए। तो बाप तो सेकंड में जीवन मुक्ति का रास्ता बताते, यह है ही ऊंचा श्रृंगार वाले, तो तभी तो उनके चित्र लगे हुए लक्ष्मी नारायण का चित्र, तो जिनको सभी पूजते रहते हैं। जितना बड़ा आदमी होगा उतना बड़ा मंदिर बनाएगा और बड़ा श्रृंगार करेगा, मतलब लक्ष्मी नारायण का श्रृंगार करेगा मूर्ति का, कि जितना सुंदर मंदिर बनता उतना ही सुंदर मूर्ति बनाकर और श्रृंगारित करते हैं। आगे तो देवताओं के चित्र पर हीरे का हार भी पहनाते थे, पहनाते ही थे, जब राजा रानी थे सब कोई पहनाते थे। अब तो चोरी होने लगा, उतना धन भी नहीं रहता है तो कोई नहीं पहनाता, अब तो सोना भी नहीं पहनाना चाहता है। बाप तो अनुभव किया हुआ है ना, बाप ने खुद हीरो का हार बनाया था लक्ष्मी नारायण के लिए, बाबा खुद भी किया था, इसलिए अनुभवी है। वास्तव में उन्हों के जैसी यहाँ पर पहरवाइश कोई बना ना सके, बना सकता है उतना ज्यादा ऊंचा कोई बना सकता है नहीं, अभी तुम बना रहे हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। तो बाप समझाते बच्चे टाइम वेस्ट नहीं करना है, ना औरों का करो, अपना भी टाइम वेस्ट नहीं करो और दूसरों का भी नहीं। जैसे आप किसी पर इल्जाम लगाना, किसी को कुछ भी बोल देना बिना प्रूफ के, तो ये सभी तो टाइम वेस्ट करना है। और ऐसे भी क्या है कि बाबा कहता है कि हाँ युधिष्ठिर बनना है, युद्ध की स्थिति में भी स्थिर रहना, यही युधिष्ठिर का पहचान है। और वही स्वर्ग जाता है, संपूर्णता को प्राप्त कर किए हुए दिखाते हैं।
तो बाप युक्ति तो बहुत सहज बताते, मुझे याद करो तो पाप मिट जाए, याद बिगर इतना श्रृंगार हो ना सके। तुम यहाँ बनने वाले हो या बनने वाले हो, दैवी स्वभाव धारण करना है तुमको। इसमें कहने की भी दरकार नहीं कि हम तो बहुत अच्छा बन रहे हैं, हमारा बोल चाल रहन सहन व्यवहार में वो दिखता है। तो परंतु पत्थर बुद्धि होने के कारण सब समझाना पड़ता है बाबा को भी, और हम बच्चों को भी क्लियर करना पड़ता है। तो एक सेकंड की बात है ऐसे बताना, एक सेकंड की ही तो बात है, कोई ज़्यादा तो नहीं है कि बच्चे मन मना हो गया एक शब्द में। फिर बाबा चार पेज की मुरली चलाता है, क्यों? पत्थर बुद्धि हम लोग बन गए हैं। घिस रहा है बाबा, ज्ञान रस्सी से घिस रहा है ताकि दाग दे दे हम लोगों को। तो बाप कहते मीठे मीठे बच्चों, तुमने अपने बाप को भूलने से कितना श्रृंगार बिगाड़ दिया। तो बाप तो कहते चलते फिरते श्रृंगार करते रहो, चलते फिरते, परंतु माया भी कम नहीं है ना, वो बिगाड़ती रहती है श्रृंगार। कोई कोई लिखते बाबा आपकी माया बहुत तंग करती है। अरे माया तंग नहीं करती, माया तो हमें मजबूत बनाती है। माया तंग करती है क्या? करती है माया तंग। आप परेशान होते हैं तब ना तंग करती है। वो आ रही है आपका देख रही है कि मतलब मिटता तो नहीं है श्रृंगार, वाटर प्रूफ तो किए है ना मेकअप कि पानी से मिट तो नहीं जाता है, है ना। तो यहाँ भी माया वही है कि आपका श्रृंगार चेक करती कहीं गड़बड़ ना हो जाए। तो हमारी माया कहाँ है? बाबा बोलता हमारी माया कहाँ है? बाबा की माया है। यह तो खेल है ना, मैं तो तुमको माया से छुड़ाने आया हूँ, मेरी माया फिर काहे की? तुम्हारी माया है, विकार तुम्हारे अंदर, हम तो छुड़ाने आए हैं। इस समय पूरा ही इनका राज्य है माया का। जैसे इस रात और दिन में फर्क नहीं हो सकता, फिर बेहद की रात और दिन में फर्क नहीं हो सकता। जितना समय चलना है उतना चलेगा, इसमें एक सेकंड का भी फर्क नहीं पड़ सकता, आगे पीछे नहीं हो सकता है।
अब क्या हो गया हाथ चार्ज खत्म
है ही नहीं क्या?
जलता है
बोलो बोल चलेगा क्या? देखिए जला दीजिए।
हाँ
हम्म।
चार्ज खत्म हो गया होगा।
तो बहुत भयंकर लगा।
तो बाबा कहता अब मुझे तुम याद करो, मैं तुम्हारा तुम सबका उद्धार करने के लिए आया हूँ। मैं आया हूँ तुमको विश्व की बादशाही देने के लिए, विश्व की बादशाही। जो स्वराज्य अधिकारी बनेंगे, अपने ऊपर राज्य करेंगे, वो विश्व की बादशाही एकदम इजीली ले लेंगे। और इसी में लोग पीछे हो जा रहे हैं, इसी में लोग पीछे हो रहे हैं। तो अब मुझे याद करो, टाइम वेस्ट नहीं करो, काम काज करते भी बाबा को याद करते रहो। इतनी ढेर सब आत्माएँ आशिक है, एक परम पिता परमात्मा मासूक की, ये भी बाबा को नशा रहता है कि हम एक ही मासूक हैं और मेरे आशिक इतने हैं। तो वह सब जिस्मानी कथाएँ आदि तुम बहुत सुनते सुनते आए हो। अब बाप कहते सब भूल जाओ, जितनी भी कथा कहानियाँ हैं सब भूल जाओ। भक्ति मार्ग में तुमने मुझे याद किया और वादा भी किया, हम आपके ही बनेंगे, बस इतना याद रखो, हम आपके ही बनेंगे, तो बन रहे हैं। ढेर के ढेर आशिकों का एक ही मासूक है। भक्ति मार्ग में कहते हैं ब्रह्म में लीन होंगे। यह सब फालतू बातें हैं, ब्रह्म में लीन कोई नहीं होगा, कोई भी नहीं। लीन होना मतलब उनके प्यार में समा जाना, जैसे बच्चा गोद के अंदर छिप जाता है माँ के, तो एकदम लुप्त तो थोड़ा ही हो जाता है, लुप्त तो नहीं होगा। तो बाबा का गोद प्रकाश है, उसमें हम लोग छिप गए, तो छिप गए माना कि बाप समान हम लोग, जैसे ज्यादा लाइट पड़ गया, दिन होता है तो सूर्य का लाइट निकलता है, तो चंद्रमा और तारा आप देखिएगा आसमान में ही रहता है, लेकिन ज्यादा जो लाइट पड़ा ना उसमें उसका लाइट दब जाता है, वो नहीं दिखता है। फिर जैसे जैसे सूरज का लाइट कम होने लगता है, चाँद और तारे स्पष्ट नजर आने लगते हैं। तो एक भी मनुष्य मोक्ष को नहीं पा सकता। यह तो अनादि ड्रामा बना हुआ है, इसमें सब एक्टर्स है, इसमें जरा भी फर्क नहीं हो सकता। बाप कहते सिर्फ एक अलग को याद करो तो तुम्हारा यह श्रृंगार हो जाएगा, श्रृंगार हो जाएगा। अभी तुम ये बन रहे हो, क्या बन रहे हैं? लक्ष्मी नारायण। देवी देवता तो तैतीस करोड़ होंगे, हमें लक्ष्मी नारायण बनना है। स्मृति में आता है, अनेक बार हमने ये श्रृंगार किया है। कल्प कल्प बाबा आप आएँगे, हम आपसे ही सुनेंगे, ये वादा कर लिए। ये संगम युग में बाबा हम के हर कल्प में नंबर वन का पुरुषार्थ करें, हर कल्प में हमको लक्ष्मी नारायण का ही लक्ष्य लेना है। तो कितनी गुह्य गुह्य बातें बताते रहते बाबा। बाबा ने युक्ति बहुत अच्छी बताई है, वारी जाऊँ ऐसे बाप पर। बाबा कितना अच्छा से युक्ति बताता है, कितना सहज कर रहा है, कितना हल्का कर दे रहा है। ऐसे बाप पर क्या होना चाहिए? एकदम समर्पण, कुछ भी नहीं सोच रहा है। आशिक मासूक भी सब एक जैसे तो नहीं होते हैं ना। यहाँ भी सभी आत्माओं का आशिक मासूक तो एक ही है, आशिक अलग अलग हैं। जिस्मानी यहाँ बात नहीं हो रही है, यहाँ पर रूहानी बात हो रही है। परंतु तुम्हें संगम युग पर ही बाप से यह युक्ति मिलती है। कहाँ भी जाओ, खाओ पियो मना नहीं है, घूमना फिरना है घूमो फिरो, नौकरी भी करो, लेकिन अपना श्रृंगार करते रहो, अपना श्रृंगार नहीं बिगाड़ना है।
आत्माएँ सब एक मासूक की आशिक हैं, बस उनको याद करते रहो। कोई कोई बच्चे कहते हैं हम तो 24 घंटे याद करते, ऐसा हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता है। परंतु सदैव तो कोई कर नहीं सकता है। बहुत में बहुत दो ढाई घंटे तक, मतलब रेगुलर कहने का मतलब जैसे हम एक घंटा याद में बैठे तो एक घंटा पूरा बाबा को याद नहीं कर रहे हैं, इधर उधर भी बुद्धि चला गया, तो उस हिसाब से बाबा बोला दो ढाई घंटा बहुत है। जास्ती अगर लिखे तो बाबा मानता नहीं है, <laughs> बाबा मानेगा भी नहीं। हाँ, ये चीज है कि आप 24 घंटे अटेंशन दे रहे हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है। तो दूसरे को स्मृति दिलाते नहीं, कैसे समझे कि तुम याद करते हो? तुम खुद भी याद में रहो, दूसरों को भी दिलाओ और दूसरों को आप समान बाप समान बनाओ। क्या कोई डिफिकल्ट बात है किसी को सुनाना? अभी देखिए फोन से भी बात करते हैं, बाबा बाबा बाबा, कोई भी बात होता है बाबा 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 ऐसे बोला, बाबा ऐसे करने के लिए कहा है। कोई इसमें खर्चा नहीं, कुछ भी तो नहीं खर्चा है इसमें, नहीं है। बाबा को याद करते हो तुम्हारे पाप कट जाएँ, दैवी गुण भी धारण करने हैं, देने का संस्कार हर चीज देना है। आपका बोल वरदानी बोलो, देने का संस्कार हुआ ना। अब हम बोलेंगे आपके साथ ऐसा हो जाए वैसा हो जाए, आप दे कहाँ रहे हैं, आप तो श्राप दे रहे हैं, तो श्राप तो रावण का बन जाएँगे। तो पतित कोई शांति धाम सुखधाम जा नहीं सकता है। बाप बच्चों को कहते अपने को आत्मा भाई भाई समझो। चौरासी का पाठ अभी पूरा होता है, यह पुराना चोला छोड़ना है, इस चोले में ममत्व नहीं रखना है। ड्रामा देखो कैसा बना हुआ है, तुम जानते हो नंबर बार पुरुषार्थ अनुसार, मतलब जान सब रहे हैं, शरीर छोड़ना है लेकिन फिर भी आ सकती है शरीर में। तो दुनिया में कोई भी नहीं समझती, हर एक अपने से पूछे हम बाप की मत पर चलते हैं चौबीस घंटे नहीं चल पाते, कहीं ना कहीं हो जा रहा है गलती। तो अटेंशन कैसे जा रहा है? रोज ज्ञान सुनने से अटेंशन जाता है। चलेंगे तो श्रृंगार भी अच्छा होगा। अगर चलेंगे, बाबा तो क्लियर कर रहा है कि जितना याद करोगे, जितना श्रीमत पे चलोगे, श्रृंगार तुम्हारा सुंदर होगा। एक दो को उल्टी बातें सुनाकर अथवा सुनकर अपना श्रृंगार नहीं बिगाड़ लेना, ना दूसरों का बिगाड़ देना श्रृंगार, तो दूसरों का भी बिगाड़ देते हो। बच्चों को इसी धुन में लगा रहना चाहिए कि हम ऐसे श्रृंगारधारी कैसे बने, बाकी जो कुछ है वो सब ठीक चल रहा है, सब अच्छा हो रहा है। सिर्फ पेट के लिए रोटी आराम से मिले, वास्तव में पेट जास्ती माँगता है क्या? <laughs> पेट नहीं, बिल्कुल नहीं ज़्यादा माँगता है। लेकिन क्या हो ना कि रावण ऐसा आदत बना दिया, और खाऊं और खाऊं, ऐसा आदत बना दिया। लेकिन अभी क्या हो रहा है, पहले से बहुत कम हो गया, वह पहले से पच्चीस परसेंट में आ गया ना खाना, लेकिन क्या कमजोर है? पहले ज़्यादा खा के भी आज ये दर्द हो रहा है, आज हमको ये हो रहा है, आज कुछ नहीं, आज तो बिल-, बिल्कुल ठीक है। तो भल तुम संन्यासी हो संन्यासी हो मतलब दुनिया के नज़र में क्या बन रहा है कि ये छोड़ रहा। कल बाबा बोला ना कि दुनिया वाले आपको बेचारा कहते हैं, आप दुनिया वालों को बेचारा कहते हो। वो लोग बोलते हैं, देखो कितना अच्छा स्वर्ग है, कितना मतलब खा रहे हैं, पी रहे हैं, तुम्हारा भाग्य में नहीं है। तो सो बोलते हैं। अब बोलते हैं, बाबा, ये बेचारे लोग अल्पकाल की खुशी में भाग रहे हैं, हम लोग तो सदा काल के लिए पा रहे हैं। तो बाबा कहते हैं, तुम तो राजयोगी हो, अपने ऊपर राज करना जानते हो, आज मिल रहा है कल नहीं भी मिलेगा तो तुम डिस्टर्ब नहीं रहोगे। और जो जिसको रोज खाने का आदत है, रोज घूमने फिरने, उसको अचानक खत्म हो जाए तो परेशान हो जाएगा। तो ना बहुत ऊंचा रहते हो तुम, ना बहुत नीचा। खाओ भल, परंतु ज्यादा ही ना जाओ, मतलब आदत ना पड़ जाए हमको और चाहिए और चाहिए, बिना खाए तो हम रह नहीं सकते, ऐसा नहीं। फिर नमक रोटी मिले वाह वाह, छप्पन भोग मिले वाह वाह। तो यही एक दो को याद दिलाओ, सी बाबा याद है, वर्षा याद है, ये भी बात है ना, बहुत बच्चे रट लेते हैं। अब जानते हैं, कर रहे उल्टा पुल्टा काम और बोले बाबा याद है, सी बाबा याद है, अच्छा <laughs> ऐसे कैसे हो सकता है? आपका स्वभाव संस्कार भी तो याद दिलाए कि कितना अच्छा बन रही है। तो विश्व की बादशाही का श्रृंगार याद है, ये भी याद करना है। विचार करो, यहाँ बैठे बैठे तुम्हारी क्या कमाई है, इस कमाई से अपार सुख मिलना है, सिर्फ याद की यात्रा से और कोई तकलीफ नहीं। भक्ति मार्ग में मनुष्य कितने धक्के खाते हैं। अभी बाप आए हैं सिंगारने, तो अपनी अच्छी रीति ख्याल करो, भूलो मत, भूलना नहीं है, अपना श्रृंगार करना। कल युगल कुछ है ना मजाक में कुछ बोल रहे थे कि तुम तो ऐसी है, हम बोले बाबा जानते कल ही बाबा बोला सौ लोग भी तुम्हारी निंदा करे ना तो तुम क्या करो, उदास नहीं होना है तुमको।
उदास नहीं होना।
क्या आया ना दूसरा बात आया था ना,
सौ लोग आपसे नाराज हो लेकिन आप नाराज नहीं।
नाराज हो जाएं, आपको नाराज नहीं होना। तो देखिए बाबा कितना ऊंचा कर दिया, सौ लोग नाराज होंगे तो भी हमको नाराज नहीं होना, तो कैसे नाराज हो जाए हमसे। <laughs> तो माया लेकिन भुला देती है ना, टाइम वेस्ट कर देती है। उस अचानक कोई बोल दिया, उस समय लगता क्या क्या शब्द, अरे वो तो ऐसा ही शब्द यूज करेगा ना जो आपको तकलीफ दे, तो शब्द को पकड़ लेंगे, तकलीफ में आ जाएंगे। तुम्हारा तो यह बहुत वैल्यूबल टाइम है ना, हम तो जान रहे ना मेरा बहुत कीमती समय, हम क्यों वेस्ट करने जाए, कौन क्या करा कर लो जितना करना है। पढ़ाई की मेहनत से मनुष्य क्या से क्या बन जाते हैं, पर अब बाबा तुमको और कोई तकलीफ नहीं देते, सिर्फ कहते बच्चे मुझे याद करो। कोई भी किताब आदि उठाने की भी दरकार नहीं। बाबा कोई किताब उठाता है क्या? कोई किताब नहीं उठाता है।
तो बाप कहते मैं आकर इस प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट करता हूँ। प्रजापिता है ना ये, तो इतनी कुख वंशावली प्रजा कैसे बनेगी? इतना सारा प्रजा कैसे बन जाएगा? कुख वंशावली बनेगा इतना? तैतीस करोड़ को ही लेके चले तो बनेगा नहीं।
नहीं।
बच्चे अडॉप्ट ही होते हैं। वर्षा बाप से मिलना है, ब्रह्म बाप ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट करते हैं, इसीलिए उनको माता पिता कहा जाता है। यह भी तुम जानते हो। बाप का आना बड़ा एक्यूरेट है, एक्यूरेट टाइम पर आते हैं, एक्यूरेट टाइम पर चले जाएंगे। आप बोलेंगे पहले से आओ आओ तो भी नहीं आएंगे, आप बोलेंगे विनाश हो जाए विनाश हो जाए तो भी नहीं होगा। विनाश माना बाबा को भेजना तो भी नहीं होगा। दुनिया की बदल बदली तो होनी ही है, लेकिन टाइम पर। अभी बाप तुम बच्चों को कितनी अक्ल देते हैं, बाप की मत पर चलना है। स्टूडेंट जो पढ़ते हैं वही बुद्धि में चलना है, वही बुद्धि में चलना है। तो तुम भी यहाँ संस्कार ले जाते हो, जैसे बाप में संस्कार है वैसे तुम्हारी आत्मा में भी संस्कार है, भरते रहते हैं बाबा। फिर यहाँ आएंगे तो वही पार्ट रिपीट करेंगे, मतलब सतयुग में आएंगे तो फिर से वही पार्ट रिपीट करने लगेंगे। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार अपने दिल से पूछो, तुमने कितना पुरुषार्थ किया है अपने को सिंगारने का? अपने को सिंगारने का आंखों से दृष्टि कैसी जा रही है? आत्मा को देख रहे हैं कि शरीर को? अब देखते हैं ना तो शरीर दिख जाता है ना, दिखेगा ही। फिर बोलते नहीं बाबा ये तो आत्मा है। सिंगार यही आदत बनते बनते फिर आत्मा आत्मा पक्का हो जाएगा। तो टाइम कहीं वेस्ट तो नहीं जाता। कितनी सुंदर लग रही है, कैसी लग रही है, ये टाइम वेस्ट करना होता है। तो बाप सावधान करते हैं, वाहियात बातों में कहाँ भी टाइम ना गवाओ। कौन कितना सुंदर लग रहा है, कौन कितना खराब लग रहा है, ये सब क्यों देखना। सब सुंदर है बाबा, आत्मा सब चमकता हुआ सितारा है, बहुत सुंदर है। तो बाप की श्रीमत याद रखो, मनुष्य मत पर ना चलो। तुम्हारा तुमको ये पता थोड़ी है था कि हम पुरानी दुनिया में हैं, तुमको भी तो पता नहीं था, वैसे ही वो भी, उनको भी नहीं पता है, बाहर वालों को भी। बाप ने बताया तुम क्या थे इस पुरानी दुनिया में, कितने अपार दुख में थे तुम। यह भी ड्रामा अनुसार पाठ मिला हुआ है। ड्रामा अनुसार अनेकों अनेक विघ्न भी पड़ते हैं। बाप समझाते बच्चे यह ज्ञान और भक्ति का खेल है, वंडरफुल ड्रामा है। इतनी छोटी आत्मा में सारा पार्ट अविनाशी रूप में भरा हुआ, जो विनाश कोई भी नहीं कर सकता। हम अपना पार्ट बजाएंगे ही बजाएंगे, जो बजता ही रहता है। अच्छा, मीठे मीठे सीखी लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
धारणा के लिए आज मुख्य सार है, दूसरी सब बातों को छोड़ इसी धुन में रहना है कि हम लक्ष्मी नारायण जैसा श्रृंगारधारी कैसे बने। अपने आप से पूछना है, चा, चार बातें है पूछना अपने आप से दिन भर में। हम श्रीमत पर चलकर मन मना भाव की चाबी से अपना श्रृंगार ठीक कर रहे हैं, अपने मन बुद्धि से चेक करना है। उल्टी सुल्टी बातें सुनकर वह सुनाकर श्रृंगार किसी और का तो बिगाड़ते नहीं है, गुस्सा तो नहीं दिला देते हैं किसी को, किसी को विकार में तो नहीं डाल देते हैं, नहीं। आपस में प्रेम से रहते हैं, अपना वैल्यूबल टाइम कहीं वेस्ट तो नहीं करते, बहुत कीमती समय है। सिर्फ बाप, ज्ञान और वर्षा को याद करना है और फालतू बात को याद करेंगे टाइम वेस्ट चला जाएगा। चौथा, दैवी स्वभाव धारण किया है। दैवी दैवी स्वभाव मतलब देने का संस्कार जागृत किया है। वरदान है आज का व्यर्थ संकल्पों के कारण को जानकर उन्हें समाप्त करने वाले समाधान स्वरूप भव। व्यर्थ संकल्प उत्पन्न होने का मुख्य दो कारण है, अभिमान और अपमान। और कल भी बाबा बोला कि अभिमान और अपमान की फीलिंग से भी मुक्त बनो। तो हमें अपमान का फीलिंग होता है जब देहभान में होते हैं, और अभिमान भी कब आता है? जब देहभान में होते हैं। अगर आत्मा में रहे तो आत्मा में कोई दाग लगा सकता है? पानी में कोई लकीर खींच सकता है? नहीं ना।
अपमान का फीलिंग अभिमान ही है।
हाँ हाँ, अहंकार रहता है तो कोई मेरा निंदा क्यों करे, हम तो बहुत अच्छे हैं।
है तब तो अपमान ही होगा।
अभिमान का ही अपमान फीलिंग हो सकता है। तो मेरे को कम क्यों, मेरे भी ये पद होना चाहिए ना, मेरा भी तो इज्जत होना चाहिए, मेरा भी तो मान शान होना चाहिए, मेरे को भी आगे करना चाहिए। तो इसमें या तो अपना अपमान समझते हो या फिर अभिमान में आ जाते हो। नाम में, मान में, शान में, आगे आने में, सेवा में, डॉट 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 डॉट, बहुत सारा चीज है। अभिमान या अपमान महसूस करना ही सबसे बड़ा व्यर्थ है, सबसे बड़ा व्यर्थ है। अरे बोलो ना, जितना बोलना है बोलते रहो, चुप हो जाओगे अपने बोलते बोलते, चुपचाप सुनते रहे। आप केवल है ना, कोई भी बोले ना तो आप चुपचाप केवल कुछ नहीं, आप वाइब्रेशन देते रहे, ये बच्चा बहुत अच्छा, वो बोलने लगेगा ना चुप हो जाएगा। एक बार कि घर में जान जैसे काम लगा ना तो बोले ना कि ये बगल में हमको खिड़की निकालना है लाइट आने के लिए, इधर दरवाजा। अब वास्तव में क्या हुआ ना, जो दरवाजा निकला ना उससे बहुत पहले से ज़्यादा लाइट आने लगा। तो मतलब जो बनवा रहे थे ना भैया, तो बोले कि खिड़की नहीं बनेगा पहले। तो हम तो पहले चुप हो गए, बोले ठीक है कोई बात नहीं। और जब दरवाज़ा खुल गया ना बड़ा, तो उससे ज़्यादा लाइट आने लगा। तो बोले कि खिड़की बनवाना है आपको, फिर से आए पूछने के लिए। तो बोले नहीं भैया पहले से ज़्यादा लाइट आ रहा। <laughs> हाँ, उनको लग रहा ना कि कहीं ताना तो नहीं दे रही है। <laughs> हमको देख रहे हैं कि सच बोल रही है कि झूठ बोल रही है। हम तो सच ही बोल रहे थे कि सही में ज़्यादा लाइट, अब खिड़की के लिए क्यों हम खराब करने जाए मकान को।
तो बोले कि नहीं भैया, ज़्यादा लाइट आ रहा है। तो हमको देख रहे जाते जाते वक्त एकदम उतर रहे हैं, देख रहे हैं कि झूठ बोल रही कि सच बोल रही है। तो बाबा कहता है कि व्यर्थ संकल्पों का कारण है, ये भी एक ही होता है। इच्छा है ना मान, शान, सब कुछ प्राप्त करने का। तो इस कारण को जानकर निवारण करना ही समाधान स्वरूप बनना है। जो कल्प पहले हुआ था वही हो रहा है, पहला। दूसरा, बाबा इस संगम युग का मालिक बनकर आया है। तो वो देख रहा है ना कि मेरे बच्चों के साथ क्या होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, फिर हम क्यों रख रहे इच्छा? सब कुछ अच्छा हो रहा है। स्लोगन है, साइलेंस की शक्ति द्वारा स्वीट होम की यात्रा करना बहुत सहज है। स्वीट होम, परम धाम की यात्रा करना सहज है कि नहीं? एकदम शांति में चले जाना बहुत मजा है। मतलब काम करते हुए भी आप शांति का अनुभव कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि परम धाम जाएँगे तो ही शांति का अनुभव कर रहे हैं, यहाँ भी मजा आ रहा है। ओम शांति।